अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बनाएंगे Kokani Style में fish curry की रेसिपी। माशाल्लाह बहुत ही टेस्टी लगने वाली ये fish curry की रेसिपी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करके बना के देखना, आपको भी बहुत पसंद आएंगी ये वाली रेसिपी। चलिए फिर बिस्मिल्लाह करके हम स्टार्ट कर लेते हैं रेसिपी बनाना। सबसे पहले देखिए मैंने आधा किलो Paplet Machhi का इस्तेमाल करी हूँ। इस साइज़ में इसे मैंने कट करके ले ली हूँ। आपको जिस साइज़ में इसे कट करके लेना है उस साइज़ में आप इसे कट करके ले सकते हैं। इसे मैंने नमक के पानी से थोड़ा अच्छे से इसे धो के ले ली हूँ। अभी हम इसे साइड में रख देंगे, तब तक हम इसका आगे का मसाला बना के ले लेंगे। यहाँ पे एक मिक्सर का जार ले लेंगे। एक मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने थोड़े से तवे पे इसे तेल डाल के अच्छे से गोल्डन कलर आने तक इसे भून के ले ली थी। फिर यहाँ पे देखिए सूखे खोबरे का भी इस्तेमाल करी हूँ। इसे भी मैंने थोड़ा सा इस तरह इस तरह से कलर आने तक इसे भून के ले लेना है मैं। फिर यहाँ पे देखिए गीले खोबरे का भी इस्तेमाल करी हूँ। इस साइज़ में हमें इसे कट करके इसमें डाल देना है। माशाल्लाह बहुत अच्छे से इसे टेस्ट आता है जब हम इस तरह से सूखा और गिल्ला खोबरा इसमें डालते हैं तो Kokani Style में इसी तरह से इसे बनाया जाता है। फिर यहाँ पे देखिए मैंने छः सात मैंने हरी मिर्च का इस्तेमाल करी हूँ। ये पीली वाली मिर्च बिल्कुल भी तीखी नहीं रहती करके मैं इतनी इस्तेमाल कर रही हूँ। फिर एक मुट्ठी भर के हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया। फिर इसमें डाल देंगे हम हाफ टी स्पून इसमें डाल देंगे हम ज़ीरा। बारह तेरह हम इसमें डाल देंगे लहसुन की कलियाँ। एक बड़ा सा टुकड़ा ले लेंगे हम अदरक का, ये भी इसमें डाल देंगे अभी हम। और अच्छे से भी हम इसे मिक्सर के जार में इसे पेस्ट बना के ले लेंगे। तो माशाल्लाह देखिए मैंने एकदम फाइन पेस्ट इसका इस तरह से बना के ले लेना है। मैं मैंने इसमें आधा कप इसमें पानी डाल के इसे पीस के ले ली हूँ। अभी मसाला तो बन चुका है। अभी हम इसके आगे की प्रोसेस कर लेंगे पूरी। यहाँ पे एक कढ़ाई ले लेंगे, कढ़ाई में डाल देंगे तेल, तेल में डाल देंगे जो मसाला हमने बना के लिए वो पूरा इसमें डाल देंगे और अच्छे से तेल में फ्राई करके ले लेंगे। बिना चम्मच रुकाए इसी तरह से हमें इसे फ्राई करके ले लेना है स्लो गैस पे। तीन से चार मिनट के लिए हम इसी तरह से इसे फ्राई करके ले लेंगे। आप इसी तरह से बना के देखिएगा, माशाल्लाह बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये। इस तरह से जब हम बनाते हैं तो हम हमेशा ही fish curry बनाते हैं, पर इस तरह से भी आप Kokani Style में भी बनाइए, माशाल्लाह बहुत अच्छा इससे टेस्ट आता है ये। अभी हम इसमें मसाला भुनने के बाद में फिर इसमें डाल देंगे दो चम्मच भर के लाल मिर्च पाउडर। ये तीखी नहीं करके इतनी इस्तेमाल कर रही हूँ, पर आप आपके तीखे के हिसाब से इस्तेमाल कीजिएगा। हाफ टी स्पून इसमें डाल देंगे हम हल्दी पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर और ये सब मसालों को भी हम अच्छे से भून के ले लेंगे। बहुत ही कम मसालों में बनने वाली ये fish curry की रेसिपी है। देखिए मैंने इतने कम मसालों में इसे बना के ले ली हूँ। अच्छे से भी हम इसे भून के ले लेंगे। इसे भी हम एक से दो मिनट के लिए स्लो गैस पे इसी तरह से भून के ले लेंगे। जब हम इसे अच्छे से भून के ले लेंगे तब हम इसमें पानी ऐड करके ले लेंगे। पानी जो है मैंने आधा ग्लास मैंने मिक्सर के जार में ही इसे मैं डाल के इसे इसमें ऐड करके ले ली हूँ, ताकि बचा कुचा जो भी मसाला है मिक्सर के जार में वो इसमें ऐड हो जाए। और अच्छे से भी हम इसमें इसे भी भून के ले लेंगे।
अभी हम इसमें डाल देंगे इमली का पानी। मैंने जब मसाला बनाने के लिए ले ली थी तो तभी मैंने इमली को भिगा के रखी थी, फिर उसे मैंने छान के इसमें ऐड करके ले ली हूँ। आप इसकी जगह पे कोकम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से इसे मिक्स करके ले लेंगे। फिर अभी इसमें हम डाल देंगे नमक। नमक जो है हम हमारे टेस्ट के हिसाब से डाल देंगे और ये भी हम अच्छे से मिला के ले लेंगे इसमें। जब तक ये तेल जो है सेपरेट नहीं हो जाता तब तक हम इसी तरह से इसे पका के ले लेंगे। तो देखिए माशाल्लाह इसका तेल जो है अच्छे से सेपरेट हो चुका है, मतलब इसका मसाला जो है अच्छे से हमारा पक चुका है। इसी तरह से हमें मसाले को जो है ना अच्छे से पका के ले लेना है। जब तक तरी साइड में हो नहीं जाती तब तक हम इसी तरह से इसे पका के ले लेंगे स्लो गैस पे। फिर जब इस टाइम पे भी हम इसमें डाल देंगे जो Paplet Machhi को जो हमने साइड में रखे थे वो वाली Machhi इसमें इस टाइम पे डाल देना है हमें। पूरी इसमें ऐड करके ले लेंगे हम। और ऐड करने के बाद में अच्छे से इसे मिक्स करके ले लेंगे आराम आराम से। तो देखिए माशाल्लाह हमारी Paplet fish curry की रेसिपी कितनी पकने से पहले ही टेस्टी लग रही है। देखिए अभी तक पकी भी नहीं है। अभी हमें इसे दो से तीन मिनट के लिए इसे स्लो गैस पे हम इसे पका के ले लेना है। मैंने इसमें फिर से पानी डाल दी हूँ, आधा ग्लास इसमें पानी डाल देंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसे स्लो गैस पे इसे पका के ले लेना है, क्योंकि Machhi पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो ज़्यादा पकने की वजह से Machhi खाने में भी टेस्टी नहीं लगती है। तो देखिए मैंने इतना इसमें पानी ऐड करके ले ली हूँ, तो इतनी इसकी curry बना लेना हमें। अभी मैं इसे दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह से पका के ले लेंगे। तो देखिए माशाल्लाह हमारी बन चुकी है Paplet fish curry की रेसिपी। थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल देंगे। इसी तरह से बनाइए। अगर आपको पानी लगे तो और भी पानी इसे पतला salan आप इसे बना के ले सकते हैं, पर मैंने आधे गिलास में तो देखिए माशाल्लाह कितने अच्छे से इसकी curry बन चुकी है। इसी तरह से बनाइए। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले रेसिपी के साथ में। अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखना और ये ज़रूर ट्राई करना, आपको भी बहुत पसंद आएंगी ये वाली रेसिपी। माशाल्लाह बहुत ही टेस्टी लगती है ये Paplet की fish curry की रेसिपी।